नमस्कार दोस्तों, देखिए आप सोच रहे होंगे कि मैं ये हाथ में छाता वाता लेकर क्या कर रहा हूँ। आपको पता ही है कि पूरे नॉर्थ इंडिया में इस समय ज़बरदस्त बारिश हो रही है और दिल्ली एनसीआर में तो बड़ा बुरा हाल है। लेकिन वीडियो तो बनाना ही है और मन था कि आज बारिश के बीच में ही वीडियो बनाऊंगा। और मुद्दा भी दोस्तों ऐसा ही है। अरविंद Kejriwal जो दिल्ली को डूबने से नहीं बचा सके हैं। दिल्ली में आप सब जानते हैं क्या इस समय बुरा हाल है, एनसीआर में सब जगह जलमग्न हो चुका है और अरविंद Kejriwal की सरकार जो है वो बुरी तरह से घिरी हुई है यहाँ पर समस्याओं को लेकर। अरविंद Kejriwal पंजाब में दूसरे दलों के लिए समस्याएं क्रिएट कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा समस्याएं ये किसके लिए क्रिएट कर रहे हैं? कांग्रेस के खिलाफ। आप सब जानते होंगे कि जो दिल्ली सरकार के खिलाफ जो सर्विसेज ऑर्डिनेंस आया है और जिसके खिलाफ ये सुप्रीम कोर्ट में भी गए हैं, कल उस पर सुनवाई शुरू हो गई है। अगली डेट सत्रह तारीख की लगाई गई है, सत्रह जुलाई की। इस मामले को लेकर अरविंद Kejriwal जो है वो समर्थन मांगते हुए घूम रहे थे सभी राजनीतिक दलों का, आप सबको पता ही होगा। और उन्होंने सभी राजनीतिक दलों से संपर्क किया था, सभी राज्यों में घूमकर आए थे। और पंजाब के जो सीएम हैं भगवंत मान, उनका स्टेट प्लेन है जो, उससे वो घूमे थे। उन्होंने कांग्रेस से भी संपर्क किया था। कांग्रेस से ये कहा था कि साहब आप भी हमें सपोर्ट दीजिए कि राज्यसभा में इस ऑर्डिनेंस को किसी भी तरीके से रोका जा सके। अब इस ऑर्डिनेंस को रोकने के लिए उन्हें राज्यसभा में नो डाउट समर्थन की जरूरत है कांग्रेस के। कांग्रेस राज्यसभा में सबसे बड़ी पार्टी है और अभी भी राज्यसभा में BJP के बाद नंबर दो की पार्टी है, सबसे ज़्यादा उनके सांसद हैं, ये सब लोग जानते हैं। उनके बिना ये ऑर्डिनेंस रुक नहीं सकता था। लेकिन राहुल गांधी ने उन्हें समय नहीं दिया। राहुल गांधी ने उन्हें समय नहीं दिया, इसकी एक तो वजह यह है कि कांग्रेस में इसका बहुत ज़बरदस्त विरोध था और दिल्ली में अजय माकन जैसे जो पुराने नेता है वो इस बात से लगातार विरोध कर रहे थे कि भाई हमें Kejriwal को समर्थन देने की ज़रूरत क्या है, हमारा नुकसान करके ही तो ये सत्ता में आए हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा विरोध कहाँ से आया था? पंजाब से। पंजाब के कांग्रेस नेताओं ने तो एक सिरे से कह दिया था कि अरविंद Kejriwal aamaadmiparty का एक रत्ती भर भी सहयोग हमें किसी भी हालत में नहीं करना है। और देखिए अरविंद Kejriwal की शरारत देखिए, जिस कांग्रेस से वो समर्थन मांग रहे हैं उसी के कांग्रेस के नेताओं को एक के बाद एक जेल भिजवा रहे हैं। कहां पे?
आपको याद होगा कि इन्होंने जब पंजाब में सरकार बनाई थी तो उस समय कहा था हमारा विजिलेंस जो ब्यूरो है, हमारा जो विजिलेंस डिपार्टमेंट है, वो भ्रष्टाचार के खिलाफ काम करेगा। और उन्होंने एक हेल्पलाइन शुरू की थी भगवंत मान ने पंजाब में कि आपको कोई भ्रष्टाचार की शिकायत मिलती है तो आप इस पर जो है शिकायत कीजिए और हम उस पर एक्शन लेंगे। और सबसे पहले इनके स्वास्थ्य मंत्री ही फंस गए थे विजय सिंगला। आपको याद होगा कि वो स्वास्थ्य मंत्री बनने के एक महीने के भीतर ही रिश्वत लेने लगे थे। तो अब इस प्रकरण में दोस्तों जो नए डेवलपमेंट्स नज़र आ रहे हैं, और इसके बारे में देखिए यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर ज़्यादा चर्चाएं नहीं हो रही हैं, लेकिन एक के बाद एक कांग्रेस नेताओं को अरविंद Kejriwal पंजाब में जेल में बंद करवा रहे हैं। इसमें सबसे नया उदाहरण किसका है? पंजाब के डिप्टी सीएम ओम प्रकाश सोनी का। आपको याद होगा जब चरणजीत चन्नी सीएम थे, उनके समय ये डिप्टी सीएम थे कांग्रेस के, और सोनी साहब को अरेस्ट कराया गया है। रविवार की देर शाम उन्हें चंडीगढ़ से गिरफ्तार किया गया। और विजिलेंस ब्यूरो का कहना है कि पूर्व उप मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता सोनी ने वर्ष 2016 से लेकर 2022 तक आय से अधिक संपत्ति अर्जित की और बहुत सारी डिटेल्स इसमें दी गई, उन डिटेल्स में मैं जाना नहीं चाहूँगा, अखबारों में आप पढ़ सकते हैं इसको। और पत्नी बेटे के नाम पर इन्होंने प्रॉपर्टी बनाई और विजिलेंस ने जांच पूरी करने के बाद केस दर्ज किया। पिछले साल से सोनी के घर, होटलों और अन्य ठिकानों पर जांच की जा रही थी विजिलेंस की। और ये भी कहा है विजिलेंस डिपार्टमेंट ने कि ओपी सोनी विदेश भागने की तैयारी कर रहे थे। हालांकि उनके खिलाफ एलओसी पहले ही जारी हो चुका है, यानी कि उनके बाहर जाने पर रोक लग चुकी है। देखिए इसमें शरारत देखिए, अरविंद Kejriwal ने कांग्रेस नेताओं के खिलाफ जो अभियान चलाया हुआ है पंजाब में, उसकी मैं पूरी लिस्ट आपको बता देता हूं। इससे पूर्व मंत्री और कांग्रेसी नेता साधु सिंह धर्मसोत, भारत भूषण आशु, कुशलदीप सिंह ढिल्लो और सुंदर श्याम अरोड़ा का नाम शामिल है। इसी तरह से पूर्व मंत्री संगत सिंह गिलजियां पर भी भ्रष्टाचार का केस दर्ज हुआ है। कई पूर्व मंत्रियों के खिलाफ जांच चल रही है। इनमें पूर्व स्वास्थ्य मंत्री बलबीर सिंह सिद्धू व ब्रह्म मोहिंद्रा शामिल हैं। इसके अलावा कैप्टन अमरिंदर सिंह के करीबी भरत इंदर सिंह चाहल, कुलदीप सिंह वैद, पूर्व अकाली नेता जनमेजा सिंह सेखो और दो आईएएस अधिकारियों के खिलाफ भी जांच चल रही है। इस पूरे प्रकरण से क्या बातें निकलकर सामने आती है? इस पूरे प्रकरण से दोस्तों ये बातें निकलकर सामने आते हैं कि aamaadmiparty, भगवंत मान, अरविंद Kejriwal कितने बड़े शरारती हैं। देखिए कांग्रेस पर किस तरीके से उन्होंने कार्रवाइयों का तांता लगाया हुआ है पंजाब में, और इस सब के बावजूद भी अगर राहुल गांधी ये डिसाइड करते हैं कि हम राज्यसभा में, जो कि वैसे राज्यसभा में ये ऑर्डिनेंस रुकने वाला है नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी अगर राहुल गांधी ये डिसाइड करते हैं कि कांग्रेस समर्थन करेगी इनका और इस ऑर्डिनेंस को रोकने की कोशिश करेगी, तो ये इनके लिए बहुत ही शर्मनाक बात होगी। और बहुत सारे घोटाले इनके साथ खिलाफ खोले जा रहे हैं। पंजाब के जो कई और पूर्व नेता हैं उनके खिलाफ जांच चल रही है, लेकिन एक के बाद एक पंजाब के नेताओं को अरविंद Kejriwal जेल में बंद करवा रहे हैं। ये वास्तव में कांग्रेस के लिए डूब मार मरने जैसी स्थिति होगी कि इतना सब हो जाने के बाद आपके खिलाफ एक टारगेटेड तरीके से अभियान अरविंद Kejriwal चला रहे हैं और उसके बाद भी अगर आप समर्थन देने की बात कांग्रेस को करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि कांग्रेस की कितनी वीक स्थिति इस समय हो चुकी है और कांग्रेस कितनी खराब हालत में इस समय पहुंच चुकी है कि जो लोग आपके खिलाफ अभियान चला रहे हैं, जो आपके नेताओं को एक के बाद एक अरेस्ट करा रहे हैं, आप उनके समर्थन में खड़े हुए पार्लियामेंट में नजर आते हैं। देखिए, अरविंद Kejriwal की ये जो धूर्तता है ये आज से नहीं है, ये पहले से ही है। ये सबसे पहले तो इन्होंने अपने साथियों को निपटाया, Kumar Vishwas, योगेंद्र यादव, आशुतोष, शांति भूषण, जो इनके साथ खड़े हुए थे, एक के बाद एक सबको निपटा दिया। पैसे लेकर राज्यसभा के टिकट बेचे थे दिल्ली के, आप सब जानते हैं। पंजाब से जो अभी पाँच छः इन्होंने छः या सात सांसद राज्यसभा के इनके पंजाब से गए हैं, उनमें दो तीन बड़े बड़े बिजनेसमैन कारोबारी हैं। पैसा लेकर टिकट बांटना इन्होंने शुरू कर दिया था। अब जो शख्स राज्यसभा में पैसे लेकर ऐसे लोगों को भेज सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि आप उनकी स्थिति, राजनीतिक स्थिति और उनके जो मोराल हैं, उनकी जो भ्रष्टाचार के खिलाफ इन्होंने ये पार्टी बनाई थी ना, अब आप समझ सकते हैं कि इनकी स्थिति कितनी खराब हो चुकी है। देखिए, अरविंद Kejriwal ने जब पंजाब में सरकार बनी इनकी, भगवंत मान वाली, सबसे पहला काम क्या किया था? Kumar Vishwas के घर पर पुलिस भेज दी थी। ये कहा करते थे कि हमें दिल्ली में पुलिस का कंट्रोल दे दीजिए, हम न्याय व्यवस्था सुधार देंगे। और ये न्याय व्यवस्था कैसी सुधारी थी इन्होंने? जब इन्हें पंजाब में पुलिस मिली तो सबसे पहला काम इन्होंने क्या किया? सबसे पहला काम ये किया कि Kumar Vishwas ने जो अरविंद Kejriwal के खिलाफ बयान दिए थे, उन पर जो है देशद्रोह का मुकदमा दर्ज कराया, इस तरह के हेट स्पीच के मुकदमे दर्ज कराए और उनके घर पर पुलिस भेज दी थी। इसके अलावा तेजिंदर सिंह बग्गा जो BJP के नेता हैं दिल्ली के, उनके घर पर पुलिस भेज दी थी, उन्हें तो अरेस्ट कर लिया गया था। Kumar Vishwas शुक्र है घर पर नहीं मिले थे, वरना Kumar Vishwas को भी अरविंद Kejriwal गिरफ्तार करवा सकते थे। तो ये हाल है अरविंद Kejriwal का। पंजाब में एक के बाद एक कांग्रेस के नेताओं को जेल में भिजवा रहे हैं और ये विजिलेंस जांच हो रही है, कोई ईडी सीबीआई की जांच नहीं है ये ये राज्य स्तर का इन्होंने जो बनाया हुआ है और ये सिर्फ बदला लेने के लिए इन्होंने बनाया है। अभी BJP और अकाली नेताओं पर इनकी नज़र नहीं है। तो चर्चा ये थी कि जो सोनी साहब हैं जो अरेस्ट हुए हैं पूर्व डिप्टी सीएम, इनकी चर्चा थी कि शिरोमणि अकाली दल में शामिल होने जा रहे हैं, उससे पहले ही इनको अरेस्ट करा लिया गया। तो इस सब के बावजूद, इतनी हरकतों के बावजूद भी अगर कांग्रेस पार्लियामेंट में, राज्यसभा में अरविंद Kejriwal का समर्थन करती है तो शर्मनाक स्थिति होगी राहुल गांधी के लिए और कांग्रेस के लिए भी। मुझे लगा कि इस मुद्दे पर आपको बताया जाना चाहिए, मैंने इस चीज़ से आपको अवगत कराया। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप पंजाब से हैं तो अपना कमेंट जरूर लिखिएगा। हमारे चैनल को सपोर्ट करें, अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर लें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन का बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि मैं अक्सर लाइव आता हूं और आप मुझसे लाइव नहीं जुड़ पाएंगे। नमस्कार।
Audio Jungle.